Hello everyone, welcome to my channel. आप देख रहे हैं Neelam Ki Recipes, मैं हूं नीलम। तो आज आपके सामने मैं लवली लवली सैलड डेकोरेशन लेके आई हूँ। कटिंग भी मैं बता रही हूँ यहाँ पे आपको। यहाँ पे एक बात का आप ध्यान रखिएगा कि हार्ट शेप कैसे करते हैं, बटरफ्लाई कैसे करते हैं या लंबे स्लाइसेस किस तरह कुकुम्बर में कैसे कट करती हूँ। कभी-कभी अगर वीडियो मेरी मिस हो जाती है तो इस तरह से कटिंग आप कर सकते हैं, क्योंकि बहुत बार आपने देखा होगा कि मैं टोमेटो का रोज़ कैसे बनाते हैं, तो कभी-कभी वीडियो मिस हो जाती है तो टोमेटोज़ के रोज़ मैं ऐसे ही डेकोरेट कर देती हूँ। तो रोज़ इस तरह बनते हैं टोमेटो के। तो इसी तरह वीडियो को एंजॉय करते रहिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, छोटी सी घंटी को हिट कर दीजिएगा ताकि वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिल सके। तो यहाँ पे देखिए मैं कुकुम्बर दो शेप में कट करती हूँ। कभी नहीं देखा आप लंबे स्लाइसेस में, एक इस तरह सर्कल में और एक हाफ सर्कल में, क्योंकि हर जगह अलग-अलग डेकोरेशन करने रहते हैं। क्योंकि देखिए जब आपको कोई बिग सा फ्लावर बनाना हो, आई I mean mean, आपके पास अगर सिर्फ कुकुम्बर है और आपको सैलेड डेकोरेशन करना है तो आप कहेंगे कि सैलेड डेकोरेशन कुकुम्बर से हम कैसे करें। तो यहाँ पे आप देख सकती हैं ये एक डिज़ाइन मैं डालने की कोशिश कर रही हूँ जो पहले भी मैंने आपको बताया है, बट इस डिज़ाइन को मैं आपको डिटेल में बाद में बताऊंगी कि इसे कैसे बनाते हैं, क्योंकि यहाँ पे मेरी डिज़ाइन कंप्लीट नहीं हो पाई थी। तो यहाँ पे जब आपको फ्लावर बनाना हो तो उसके लिए इस तरह से आप ये जो शेप मैं दे रही हूँ ऐसे शेप दीजिए, ये देखिए। उसके बाद इसको क्या करना है आपको कि सारे कुकुम्बर को इस तरह, अगर आपके सर्कल सर्कल कुकुम्बर है तो वैसे भी आप इस तरह ऐड कर सकती हैं, और नहीं तो आप इस तरह आप हाफ स्लाइसेस में कट कर चुकी हैं तो इसे इस तरह फ्लावर शेप में ऐड करना है। अगर आपके पास सिर्फ कुकुम्बर का सैलेड डेकोरेशन करना है तो, क्योंकि ये एक बहुत ही अच्छा लुक आता है, आप देख सकते हैं। क्योंकि बहुत लोगों के ये कंप्लेन होते हैं कि मैम हम कैसे फ्लावर बनाए, वो हमें बनाना नहीं आता। अगर आपको किसी भी कटिंग के द्वारा नहीं बनाना आता तो इस तरह से भी फ्लावर बना सकती हैं बहुत ही आसान तरीके से। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं कैरेट डाल रही हूँ क्योंकि अभी कैरेट मेरे पास है, लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, टोमेटो भी अगर आपके पास हो तो आप छोटा सा बीच में डाल सकती हैं। तो इस तरह हम डेकोरेट करेंगे। उसके बाद आप, क्योंकि अभी विंटर का सीज़न चल रहा है तो आपको कैरेट, कुकुम्बर, बीटरूट और रेडिश और टोमेटो सारे बहुत सारी सब्जियां मिलती हैं। और हर बार मैं आपको दिखाती हूँ कि छोटे-छोटे चेंजिंग से आप पूरे सैलेड का प्लेट मिनटों में बना सकती हैं, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल। तो यहाँ पे देखिए, क्योंकि अभी विंटर के सीजन में हरी हरी धनिया की पत्तियाँ बहुत सारी मिलती हैं तो थोड़ा सा डेकोरेट कर लेंगे। अगर धनिया की पत्ती आपके पास नहीं है तो आप हरी मिर्च से भी डेकोरेट कर सकती हैं इस चीज़ को, या आप कुकुम्बर से भी अरेंज कर सकती हैं।
तो ये मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था कि हार्ट शेप मैंने कैसे कट किया है। अगर आपने नहीं देखा होगा तो आप स्टार्टिंग से मेरे वीडियो एक बार और देखिए। तो ये मैं हार्ट शेप यहाँ पर दे रही हूँ और उसके बाद साइड में मैं इस तरह के ये देखिए फ्लावर दे रही हूँ। ये देखिए तो ये कितना सुंदर लग रहा है क्योंकि कैरेट का फ्लावर इस तरह बनाने से बहुत ही अच्छा लगता है। पूरा सैलेड का प्लेट ही खूबसूरत लगने लगता है, यूनिक लगने लगता है ऐसे इस तरह सजाने से। तो यहाँ पे मैं सिर्फ कैरेट और कुकुम्बर के ही डेकोरेशन कर रही हूँ। अगर आप कुकुम्बर कैरेट नहीं है तो आप यहाँ पे ये टोमेटो भी ऐड कर सकती हैं, बीटरूट भी ऐड कर सकती हैं। अब यहाँ पे हम जो हमारा कुकुम्बर है उस पर थोड़ा सा बस ये छोटा सा डिज़ाइन बना देंगे। इसके अलावा अलग तरह से अगर आप चाहें तो डेकोरेशन कर सकती हैं। इसके लिए एक सिंपल सा प्लेट लेंगे, उस पर ये जो हार्ट शेप है इसको एक बार फिर से इस तरह बनाएंगे। कटिंग सेम है, कटिंग आपको अलग से करने की ज़रूरत नहीं है। ये कटिंग आपकी परफेक्ट थी, एकदम से बहुत सुंदर है, यूनिक बार यूनिक यूनिक तरीके से डेकोरेट कर सकती हैं आप। तो यहाँ पे देखिए मैंने हार्ट शेप दिया और उसमें देख रही हैं आपके छोटे छोटे मैं इसका स्माइल कैसे बनाऊँ। तो स्माइली बनाने के लिए यहाँ पे मैं जो हमारा कैरेट है उसको ही कट करके इस पर डेकोरेट कर रही हूँ। तो है ना प्लेट सैलड का बहुत ही सुंदर। अब यहाँ पे बीटरूट ऐड कर रही हूँ मैं। ये देखिए बीटरूट भी बहुत सुंदर लगता है सैलड में, बहुत हेल्दी भी होता है, इसलिए हम इसे ज़रूर खाना पसंद करते हैं। ये देखिए अब इसमें थोड़ा सा ट्विस्ट करूँगी मैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा चेंजिंग नहीं लग रहा है। तो इसमें मैंने बटरफ्लाई के शेप दिए इस तरह कि बटरफ्लाई अगर आप बना दो तो आपका सैलेड का प्लेट सुंदर लगने लगेगा। ये देखिए लगने लगा ना। अभी भी इसमें आप चेंजिंग कर सकती हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक बार और दिखा दे रही हूँ कि कैसे कुकुम्बर को बटरफ्लाई या हार्ट बनाने के लिए कटिंग करते हैं। ये देखिए ऐसे बिल्कुल। और उसके बाद इसको प्लेट में डेकोरेट कर लेंगे। डेकोरेट करके हार्ट शेप में।
तो इस तरह सारे सैलड को हम डेकोरेट कर सकते हैं और छोटी छोटी चेंजिंग सिर्फ आपको करनी है। सैलड डेकोरेशन में अगर आप नॉर्मल घर पे डेकोरेशन कर रही हैं और आपके मान लीजिए सिर्फ कैरेट है और कुकुम्बर है, तो इस तरह का डिज़ाइन अगर आप बनाएंगे तो आप पूरे सैलड का प्लेट बहुत ही सुंदर लगेगा। आप इसमें लेमन भी ऐड कर सकती हैं, चिली ऐड करके इसको और भी सुंदर बना सकती हैं। तो इस तरह आप डेकोरेट कर सकती हैं, है ना, बहुत सुंदर। तो अगर आपको रोज़ नहीं बनाना आता तो आप कैरेट रख सकती हैं या आप इस तरह रोज़ बना के भी इसमें ऐड कर सकती हैं। अगर आपके पास और सैलड है यानी बीटरूट है तो ये रख लीजिए। फिर आपको लग रहा है कि बीटरूट है, अनियन भी है, सबको कैसे ऐड करें, तो बीटरूट के ऊपर अनियन, कुकुम्बर, रेडिश और ये कैरेट करके आप इस तरह भी डेकोरेट कर सकती हैं। फिर यहाँ पे अगर आपको लगे कि थोड़ा सा सैलड का प्लेट और चेंजिंग होना चाहिए क्योंकि अगर आप सैलड डेकोरेशन के शौकीन हैं, आपको अच्छा लगता है हर बार अलग अलग तरह के डेकोरेशन करना तो फिर आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। तो इसमें आपको क्या करना है कि इस तरह हार्ट शेप दे लीजिए और उसके बाद ये देखिए, है ना बहुत लवली सा डेकोरेशन और इसको और भी अच्छा बनाने के लिए ये आप ज़रूर कीजिएगा, ये आपको अच्छा लगेगा। उसके बाद आप क्या कर सकती हैं, कैरेट है, कैरेट को लेके आप चारों तरफ़ से इस तरह डेकोरेट कर सकती हैं, बीच में भी दे सकती हैं। इससे क्या होता है कि फुल प्लेट आमतौर पे कुकुम्बर और कैरेट सब्जियों में ही अवेलेबल होता है सभी जगह, तो इस तरह आप डेकोरेट कर सकती हैं, घबराने की जगह ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे मैंने कि जो खीरा होता है, कुकुम्बर होता है, उसका पीछे साइड का डार्क हिस्सा जो है वो वहाँ पे मैंने रख दिया। अब यहाँ पे देखिए जो मैं रख रही हूँ बीटरूट है, कैरेट है, रेडिश है एंड फिर कैरेट है। यहाँ पे आप अनियन ऐड कर सकती हैं, कुकुम्बर ऐड कर सकती हैं। तो हर डिज़ाइन अपना बहुत छोटा छोटा ट्विस्ट है सारे डिज़ाइनों में और बहुत ही आसानी से आप कर सकते हैं इसको। और यहाँ पे देखिए मैं बता रही हूँ क्योंकि इस बार मेरा सारा डेकोरेशन जो है वो हार्ट शेप से रिलेटेड है, क्योंकि ये बहुत लोगों के क्वेश्चन होते हैं कि हम इसको डेकोरेशन कैसे बताएँ या मैं थोड़ा सा आपको हट के बताऊँ। तो यहाँ पे सारे डेकोरेशन मैंने बिल्कुल यूनिक बताए हैं, अच्छे बताए हैं। और यहाँ पे देखिए दो तरह के मैंने कुकुम्बर कट किए थे। जब स्टार्टिंग से अगर आप मेरा वीडियो देख रही हैं तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ पे मैंने हार्ट शेप का कट किया था, फिर मैंने सर्कल कुकुम्बर कट कर लिया था और उसके बाद मैंने हाफ हाफ शेप में कट कर लिया था। तो इस तरह आप इसको डेकोरेट करेंगे तो और भी ज़्यादा सुंदर लगेगा। आप देख सकती हैं किस तरह मैं डेकोरेट कर रही हूँ। ये देखिए यहाँ बीच में हम थोड़ा सा कुकुम्बर कट करके रख देंगे तो ये सैलड का प्लेट रेडी हो गया। अब यहाँ पे थोड़ी सी चेंजिंग आप और कर सकती हैं, तो क्योंकि यहाँ पे सिर्फ कुकुम्बर जो था वो खाली खाली लग रहा था, मैंने कैरेट रख दिया। तो है ना ये सैलड का प्लेट लगने लगा बहुत ही सुंदर। थोड़ा सा चेंजिंग और कर लीजिए, क्योंकि आप देख सकती हैं कि किस तरह हम डिज़ाइन प्लेट में बना सकते हैं, क्योंकि मेरा एम रहता है कि आप डिज़ाइन जो है बनाना सीख जाएँ कि किस तरह छोटे छोटे डिज़ाइन बनाने हैं आपको, क्योंकि जब भी आपको डिज़ाइन बनाना हो तो आपको बार बार वीडियो खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस तरह आप यहाँ पे देखिए डेकोरेट कर डेकोरेट कर सकती हैं। किस तरह करना है, कैरेट, कुकुम्बर और अनियन, रेडिश, सारी चीज़ें आप इसमें डाल सकती हैं। लेकिन मेरे पास अनियन नहीं था तो मैंने सिर्फ यहाँ पे डाला है बीटरूट और कैरेट, रेडिश और फिर से कैरेट। तो इस तरह डेकोरेशन किया, कितना सुंदर लग रहा है, लग रहा है ना बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल। तो चारों तरफ फिर से हम कैरेट रख देते हैं। हर सैलेड का प्लेट आप जिस तरह अरेंज कीजिएगा उस तरह आपका यूनिक लगने लगेगा। यहाँ पे मैं कैरेट को फिर से ऐड कर रही हूँ। ये शेप मैंने बताया था आपको पहले भी, ये आपके सैलेड के प्लेट को और भी ज़्यादा यूनिक और ब्यूटीफुल लुक देता है इसे बनाने से। तो यहाँ पे देखिए इस तरह हम चारों साइड में जिस तरह आप देख रहे हैं, देखिए कि मैं कहाँ पे ये चीज़ बना रही हूँ और किस तरह मैं दे रही हूँ। तो आप बोलेंगे कटिंग मैंने छोटे साइज़ के कुकुम्बर का सॉरी कैरेट हम कट कैसे करें, तो आप देखेंगे कोई भी कैरेट लीजिएगा तो पीछे का हिस्सा छोड़ा और आगे का इस तरह छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर सकती हैं आप।
यहाँ पे मैं बीट रूट से आपको बता रही हूँ, वही सेम डिज़ाइन है, बट यहाँ पे मैं जो बीट रूट है उसकी क्वांटिटी मैंने ज़्यादा कर दी है। फोर था वहाँ पे, यहाँ पे मैंने फाइव कर दिए हैं। अब यहाँ पे मैं देखिए कैरेट ऐड कर रही हूँ, रेडिश रेडिश की जगह पे यहाँ पे आप अनियन भी ऐड कर सकती हैं और उसके ऊपर आप कैरेट और रेडिश ऐड कर सकती हैं। तो इस तरह देखिए मैंने ऐड कर लिया और इन सभी को एक दूसरे के पास में इस तरह रख लेंगे ऐसे, जिससे कि इसका लुक बहुत ही ज़्यादा यूनिक आए, ये देखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगे। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा कुकुम्बर रख लिया है। अब कुकुम्बर को इन साइडों पे हम डेकोरेट कर लेंगे। देखिए हर एक डेकोरेशन यूनिक लग रहा है। थोड़ा सा चेंजिंग और आपको करना है तो इस तरह आप चेंज कर लीजिए। यहाँ पे जैसे मैं हार्ट शेप दे रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे जगह थोड़ी सी आप देख सकती हैं कि स्पेस खाली है, तो यहाँ पे इसको हम इस तरह भर रहे हैं, यानी कि फिल कर रहे हैं। तो यहाँ पे इस तरह अरेंज कर लेंगे। तो ये देखिए ये भी अपना एक सैलड का प्लेट बिल्कुल रेडी हो गया। थोड़ा सा डेकोरेशन में आप ये चेंजिंग कर सकती हैं जो मैंने कैरेट के साथ किया है। कैरेट की जगह पे आप अपने पसंद की कोई भी सब्जियां ऐड कर सकती हैं। यहाँ पे थोड़ा सा वही डेकोरेशन मैं इस तरह से बताऊंगी, सेम डेकोरेशन है, बस मैंने बाकी की सब्जियां हटा दी हैं यहाँ से और इसको इस तरह से हम डेकोरेट कर लेंगे। ये देखिए सेम इसी तरह से हमें डेकोरेट करना है और इसको हम चारों तरफ से अरेंज कर लेंगे, क्योंकि यही डिज़ाइन हमें पूरे प्लेट में बनाना है। तो इस तरह देखने से आप ये डिज़ाइन जो है बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है, बहुत सुंदर लगता है ये। और देख रही हैं आप कि कितना जल्दी जल्दी बन जा रहा है। सिर्फ एक मिनट में आप पूरा ये सैलड का प्लेट बना सकती हैं एक मिनट में, क्योंकि जब भी गेस्ट आ जाते हैं और बीच में जो स्पेस है वहाँ पे और भी आप अपने पसंद की जो सब्जियां हैं जो भी आपके पास वो ऐड कर सकती हैं, और अगर नहीं है तो इस तरह भी ऐड कर सकती हैं। और अगर आपको कुकुम्बर के साथ ऐड करना हो तो ये वाला डिज़ाइन तो बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है, आप इसे बना सकती हैं, ये बहुत ही अच्छा लगेगा। ये देखिए तो सभी को मैंने इस तरह अरेंज कर लिया है और कटिंग तो मैंने स्टार्टिंग में ही आपको दिखा दी थी कि कैसे कट करना है। ये देखिए दोनों साइड से। अब यहाँ पे जो मैं कुकुम्बर रख रही हूँ इसके जगह पे किसी में टोमेटो, किसी में अनियन, किसी में रेडिश, इस टाइप से भी आप सभी में अलग अलग भी ऐड कर सकती हैं, लेकिन यहाँ पे मैं सभी में सेम ही ऐड कर रही हूँ। ये देखिए ये आपको मैं बता रही हूँ फुल प्लेट डेकोरेशन, सैलड का फुल प्लेट डेकोरेशन हम कैसे बनाते हैं ये मैं आपको दिखा रही हूँ। बहुत ही सिंपल तरीका है, बिल्कुल कुकुम्बर जो आप ऐड करते हैं इसमें उसको सावधानी से रखें जिससे कि जो पीसेज हैं वो बड़े छोटे नहीं हों। ये देखिए तो इस तरह हम सभी को डेकोरेट कर लेंगे सावधानी से। और इनको थोड़ा सा टाइम लगता है डेकोरेट करने में, बट ये जल्दी से हो जाते हैं। स्लाइसेज आपके जितनी पतली रहेगी डेकोरेशन उतने ही जल्दी होंगे। तो यहाँ पे देखिए जो स्पेस बचा था मैं कुकुम्बर ऐड कर रही हूँ। आप टोमेटो ऐड कर सकती हैं यहाँ पे, या आप कोई भी डार्क वेजिटेबल जो आपके पास है बीच में आप ऐड कर सकती हैं। और बीच में इस तरह हम रोज़ रखेंगे। रोज़ मैंने स्टार्टिंग में आपको बनाते वक्त दिखाया था। और यहाँ पे मैं पूरे प्लेट को डेकोरेट करूँगी। उसके लिए मैंने लिया है गाजर यानी कि कैरेट, और इस तरह उसको हम डेकोरेट कर रहे हैं। आप यहाँ पे मैं सेकंड आपको सेम डिज़ाइन दिखाऊँगी। तो ये देखिए मैंने स्टार्टिंग में जो कैरेट मैंने रखा था सेम वैसे ही रहेगा, बस उसके नीचे सेम इस तरह सारे कैरेट के द्वारा ही इसको हम एक से दो लेयर और लगा लेंगे। उसके बाद बीच में हम डालेंगे बटरफ्लाई, सॉरी बीच में डालेंगे हम रोज़। और इस तरह ये जो आपका सुंदर लगेगा पूरा सैलेड का प्लेट। तो यहाँ रोज़ अगर आपको नहीं डालना है तो आप टोमेटो कट करके हाफ टोमेटो भी डाल सकती हैं। इस तरह बीटरूट आप डाल सकती हैं और ये वाला डेकोरेशन भी आप कर सकती हैं, ये भी सुंदर लग रहा है। और इस तरह जो आपका पूरा कुकुम्बर है आप देख सकती हैं कि प्लेन प्लेन सा कुकुम्बर लग रहा है आपका। तो यहाँ पे इसको हम इस तरह डेकोरेट कर सकते हैं, ये देखिए। तो इस तरह मैंने डेकोरेट कर लिया सारे सैलेड के प्लेट को। तो मैंने बहुत सारे डिज़ाइन आपको बताए हैं कि किस तरह आप सैलेड के प्लेट को डेकोरेट कर सकती हैं सिर्फ दो वेजिटेबल से। तो चलिए आप सभी को मेरे कौन से डेकोरेशन सबसे अच्छे लगे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल को मेरे अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे चैनल को, छोटी सी घंटी को हिट कीजिएगा ताकि वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलिए इसी तरह और भी अच्छे वीडियो लेके आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।